Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको class tenth Hindi Godhuli chapter five का ऑब्जेक्टिव बताने जा रही हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है धरती कब तक घूमेगी। फर्स्ट क्वेश्चन है, धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी किसकी रचना है? ए ऑप्शन है Rajvallabh, B Savar Daiya, C Sujata, D Papati. Right option है बी सावर दैया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? ए ऑप्शन है माँ, B Sita, C Lakshmi, D Papati. Right option है बी सीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी कहाँ से संकलित है? ए ऑप्शन है समकालीन कहानी से, बी समकालीन विश्व से, सी समकालीन भारतीय साहित्य से, डी सभी गलत है। राइट ऑप्शन है सी समकालीन भारतीय साहित्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती कब तक घूमेगी यह कैसी कहानी है? ए ऑप्शन है आंचलिक, बी राष्ट्रीय, सी सामाजिक, डी व्यवहारिक। राइट ऑप्शन है सी सामाजिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता किस कहानी की एक प्रमुख पात्र है? ए ऑप्शन है दही वाली मंगम्मा, बी ढहते विश्वास, सी धरती कब तक घूमेगी, डी नगर। राइट ऑप्शन है सी धरती कब तक घूमेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल किस चीज़ का है? ए ऑप्शन है रोजी का, बी रोटी का, सी खेती का, डी विनती का। राइट ऑप्शन है बी रोटी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सावर दैया किस पाठ के कथाकार हैं? ए ऑप्शन है माँ, बी धरती, सी धरती कब तक घूमेगी, डी ढहते विश्वास। राइट ऑप्शन है सी धरती कब तक घूमेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सावर दैया किस भाषा के प्रमुख कहानीकार हैं? ए ऑप्शन है Bihari, B Rajasthani, C Magahi, D Tamil. Right option है डी राजस्थानी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी पत्नी ने दाल का हलवा बनाया था? ए ऑप्शन है कैलाश की, बी बिज्जू की, सी नारायण की, डी सभी को। राइट ऑप्शन है ए कैलाश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारायण की पत्नी का क्या नाम था? ए ऑप्शन है Bhanwari, B Bakhri, C Mangu, D Runa Devi. Right option है ए भंवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता के कितने लड़के थे? ए ऑप्शन है एक, बी दो, सी तीन, डी चार। राइट ऑप्शन है सी तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता क्या खुरचने लगी? ए ऑप्शन है जमीन, बी आकाश, सी बांस, डी खपरेल। राइट ऑप्शन है ए जमीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता के बड़े लड़के का क्या नाम था? ए ऑप्शन है Kailash, B Narayan, C Biju, D Ashok. Right option है ए कैलाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता का कौन लड़का हमेशा चुप रहता था? ए ऑप्शन है Kailash, B Narayan, C Biju, D सभी। राइट ऑप्शन है सी बिज्जू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता को किसने रसमलाई भेजी थी? ए ऑप्शन है बिज्जू की पत्नी ने, बी नारायण की पत्नी ने, सी कैलाश की पत्नी ने, डी पड़ोसी ने। राइट ऑप्शन है बी नारायण की पत्नी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज सीता के चारों ओर खाली जगह थी। ए ऑप्शन है हवा, बी पानी, सी कीचड़, डी वन। राइट ऑप्शन है ए हवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन बेटे खाली जगह, दो वक्त की रोटी खाली जगह, एक माँ, किस कहानी की पंक्ति है? ए ऑप्शन है माँ, बी नगर, सी ढहते विश्वास, डी धरती कब तक घूमेगी। राइट ऑप्शन है डी धरती कब तक घूमेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाहर सिंह जी वाले दिन खाना खाते हुए सीता को क्या बिल्कुल फीकी लगी? ए ऑप्शन है भात, बी सब्जी, सी लपसी, डी रोटी। राइट ऑप्शन है सी लपसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या सब कुछ बता देती है? ए ऑप्शन है मुंह, बी दिल, सी आंखें, डी हंसी। राइट ऑप्शन है सी आंखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता के बेटे ने सीता को कितने रुपए माहवारी खर्च देने का निर्णय लिया?
ए ऑप्शन है सौ रुपये, बी पचास रुपये, सी साठ रुपये, डी सत्तर रुपये। राइट ऑप्शन है बी पचास रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगले दिन सीता ने क्या किया? ए ऑप्शन है घर छोड़ दी, बी रोने लगी, सी काम करने लगी, डी बिजू के पास चली गई। राइट ऑप्शन है ए घर छोड़ दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह बात अच्छी नहीं लगती कि माँ महीने भर इधर उधर लुढ़क रहे, यह किसने कहा? ए ऑप्शन है नारायण ने, बी पुष्पा ने, सी भंवरी ने, डी कैलाश ने। राइट ऑप्शन है डी कैलाश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भर आई आंखें पोंछकर किसने आकाश की ओर देखा? ए ऑप्शन है सीता ने, बी पुष्पा ने, सी भंवरी ने, डी राधा ने। राइट ऑप्शन है ए सीता ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरे अपनी अमीरी दिखाने के लिए रसमलाई भेजी है क्या, यह किसने कहा? ए ऑप्शन है नारायण की पत्नी भंवरी, बी कैलाश की पत्नी राधा, सी बिज्जू की पत्नी पुष्पा, डी इनमें से कोई नहीं। राइट ऑप्शन है सी बिज्जू की पत्नी पुष्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरे अपनी अमीरी दिखाने के लिए रसमलाई भेजी है क्या, यह किसने कहा? ए ऑप्शन है नारायण की पत्नी भंवरी, बी कैलाश की पत्नी राधा, सी बिज्जू की पत्नी पुष्पा, डी इनमें से कोई नहीं। राइट ऑप्शन है सी बिज्जू की पत्नी पुष्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता रुआसी क्यों हो गई? ए ऑप्शन है अपना काला ओढ़ना देखकर, बी अपने बहुओं की कलह से, सी बेटों के दुत्कार से, डी अपनी गरीबी से। राइट ऑप्शन है ए अपना काला ओढ़ना देखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीता के हाथ में अब क्या नहीं था? ए ऑप्शन है जीना, बी मरना, सी भागना, डी चलना। राइट ऑप्शन है बी मरना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरजू की पत्नी का नाम था। ए ऑप्शन है Bhanwari, B Pushpa, C Shanti, D Chameli. Right option है बी पुष्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे महसूस होने लगा कि आकाश अनंत नहीं है? ए ऑप्शन है सीता को, बी भंवरी को, सी पुष्पा को, डी नारायण को। राइट ऑप्शन है ए सीता को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूनती हुई दाल को देखकर लगा कि वह भी खाली जगह जा रही है। ए ऑप्शन है भुनी, बी उबाली, सी दोनों, डी सभी गलत है। राइट ऑप्शन है ए भुनी। इस तरीके से मैंने आपको हिंदी का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करा दी हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।